नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। मिथुन राशि 1 जनवरी से 31 जनवरी 2023 आपका इतिहास ही बदल जाएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों के लिए नए साल का पहला महीना जनवरी 2023 ये कैसा रहेगा, यानी कि जनवरी के महीने में किस क्षेत्र में आपको विशेष लाभ होगा, कहां पर सावधानियां बरतनी हैं और किस प्रकार से आपका इतिहास ही बदल जाएगा, क्योंकि जनवरी का महीना नए साल का पहला महीना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा मिथुन राशि के जातकों आपके लिए। नए साल के पहले महीने में कई परिवर्तन हो रहे हैं, कई ग्रहों के यानी कि राशि परिवर्तन हो रहे हैं। शनि ग्रह का बड़ा परिवर्तन, महापरिवर्तन हो रहा है, सूर्य ग्रह का परिवर्तन हो रहा है और साथ ही मंगल और बुध यहाँ से वक्र से मार्गी स्थिति में आ रहे हैं। तो कई बड़े परिवर्तन के साथ यानी कि नए साल की शुरुआत होगी मिथुन राशि जातकों, जिसके कारण आपका इतिहास ही बदल जाएगा। तो हम जानेंगे मिथुन राशि जातकों की 1 जनवरी से 31 जनवरी 2023 तक के समय में आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा, साथ ही साथ आपका दाम्पत्य जीवन, स्टूडेंट लाइफ कैसी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, सभी क्षेत्रों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मिथुन राशि को आपके यानी कि ग्रह गोचरी स्थितियों के बारे में, फिर हम प्रेडिक्शन की बात करेंगे। तो देखिए, जनवरी के महीने में सूर्यदेव धनु राशि में 14 जनवरी तक रहेंगे, इसके बाद इनका परिवर्तन होगा और ये मकर राशि में जाएंगे और मकर संक्रांति का पर्व भी होगा। हालांकि इस बार यानी कि 30 साल के बाद शनिदेव का महापरिवर्तन होने जा रहा है और 17 जनवरी को शनिदेव मकर से कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर मंगलदेव वृषभ राशि में वक्री से 13 जनवरी को मार्गी होंगे और बुध ग्रह धनु राशि में वक्री थे तो 18 जनवरी को मार्गी होंगे। देवगुरु बृहस्पति मीन राशि पर रहेंगे और केतु तुला में, राहु मेष राशि में रहेंगे। तो ये थी कुछ ग्रह गोचर स्थितियां मिथुन राशि को। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि 1 जनवरी से लेकर 31 जनवरी 2023 तक का समय कैसा रहेगा, किस प्रकार से आपका इतिहास ही बदल जाएगा, क्योंकि कई ग्रहों के बड़े राजयोग और धनयोग के निर्माण हो रहे हैं, बड़े परिवर्तन हो रहे हैं, इन्हीं के कारण बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। मिथुन राशि को मनचाही सफलताएं मिलेंगी, भाग्य का साथ मिलेगा, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, अधूरे कार्य पूरे होंगे। मिथुन राशि को कैरियर कैरियर की बात करें और बिजनेस व्यापार की, तो देखिए जनवरी के महीने में कैरियर में आपको सफलता मिलेगी। नौकरी में अगर प्रमोशन रोका हुआ था तो प्रमोशन मिलेगा।
कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार कोई बाधाएं थी, कोई परेशानियां थी तो वो दूर होंगी। अच्छे लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे और भागदौड़ बनी रहेगी। भागदौड़ के साथ दिन की शुरुआत करेंगे तो, तो आपको लाभ होगा। नए कारोबार से जुड़ सकते हैं, नए कारोबार से संबंधित, नए व्यापार से संबंधित आपको नई चीज़ें मिलेंगी तो खुशियां भी दस्तक देगी। नए कार्यों से जुड़ेंगे, नए व्यापारिक क्षेत्र से जुड़ेंगे तो उपलब्धियां भी कदम चूमेगी। बहुत ही अच्छी स्थितियां देखने को मिलेगी। खासकर इम्पोर्टेंट फैसले ले पाएंगे, इम्पोर्टेंट या आप डिसीजन ले पाएंगे जो आपके लिए काफ़ी विशेष रहेगा। और मिथुन राशि को जनवरी के महीने में बिजनेस व्यापार को तेज़ी से बढ़ा पाएंगे, नए बिजनेस व्यापार से जुड़ सकते हैं, नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। नया बिजनेस व्यापार आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। कार्य क्षेत्र में भी लाभ होगा, नए कार्यों से जुड़ सकते हैं, नए कारोबार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फैसले और डिसीजन ले पाएंगे जो आपके लिए काफ़ी खास रहेगा। तो कारोबार के लिए कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, कुछ महत्वपूर्ण योजना पर लाभ भी मिलेगा, महत्वपूर्ण यानी कि स्थितियाँ भी बन सकती है और नई योजनाओं पर काम कर सकते हैं, नई योजनाओं से जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ नए लाभ के योग बनेंगे। साथ ही साथ मिथुन राशि को जनवरी के महीने में व्यापारिक गतिविधियां तेज रहेगी और बैंकिंग के क्षेत्र से जबरदस्त सफलताएं प्राप्त होंगी। बैंक के क्षेत्र में आपका यानी कि लोन वगैरह मंजूर होगा। साथ ही मिथुन राशि को संतान प्राप्ति को लेकर इतिहास बदल जाएगा। संतान को लेकर जो समस्याएं थी, परेशानियां थी, वो जनवरी के महीने में आपका इतिहास ही बदल जाएगा, क्योंकि जनवरी के महीने में कई बड़े अवसर प्राप्त होंगे। अभी तक जो आपने खोया था पिछले साल, वो अब आपको नए साल के पहले महीने में ही मिल जाएगा। सपनों को साकार करेंगे, सपनों की बुलंदियों पर छूते नजर आएंगे। कहते हैं कि जब अपने पंखों की उड़ान ऊंची हो तो हम बहुत ऊंची उड़ान भर जाते हैं, इसलिए ज़रूर मिथुन राशि को कामयाबी दस्तक देगी, कदम चूमेगी, लाभ के योग बने रहेंगे, लगातार आमदनी बढ़ेगी, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे, नई योजनाओं पर काम करेंगे, निर्णय डिसीजन लेने में सक्षम रहेंगे, व्यापारिक गतिविधियां तेज होगी, अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। कुछ ऐसे कार्य करेंगे जो काफ़ी समय से अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। तो बहुत ही अच्छे अवसर प्राप्त हो रहे हैं, बहुत ही लाभ के योग बने रहेंगे, बहुत ही बेहतरीन अवसर आपको मिल रहे हैं। साथ ही कई जिम्मेदारियां भी बढ़ रही हैं। इन जिम्मेदारियों के चलते आपको अच्छे अच्छे अवसर भी प्राप्त हो रहे हैं, लाभ के योग बने रहेंगे, कुछ नए निर्णय, नए डिसीजन ले पाएंगे जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो मिथुन राशि को यहाँ पर वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जनवरी के महीने में जीवन साथी से अच्छे संबंध, करीबी रिश्ते मजबूत रहेंगे और लिखा पढ़ी का मामला सॉल्व होगा। शिक्षा के क्षेत्र में सुधार होगा। स्टूडेंट हैं, जो विद्यार्थी हैं, उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। स्टूडेंट के लिए नए अवसर प्राप्त होंगे, नए अवसरों की जो तलाश में थी वो तलाश पूरी होगी, यानी कि नए सिरे से नए लोगों से जुड़ सकते हैं, आमदनी के स्रोत बढ़ सकते हैं, नए करीबी जो मित्र हैं उनके साथ आपके रिश्ते बहुत मजबूत रहेंगे। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो स्थितियाँ काफ़ी विशेष रहने वाली है और धन संपत्ति का लाभ मिलने वाला है।
और साथ ही साथ है मिथुन राशि के जातकों, अगर स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी थी तो स्वास्थ्य को लेकर वो दिक्कतें दूर होंगी, उत्तम सेहत का लाभ मिलेगा, सेहत अच्छी और मजबूत रहेगी। साथ ही साथ स्टूडेंट के लिए भी अच्छा रहेगा, अच्छे अवसर, कंपटीशन, प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने का मौका मिलेगा। साथ ही विदेश जाने के लिए आप योजना बना सकते हैं, विदेश जा सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर रुपए पैसे की आमदनी बढ़ सकती है, फंसा हुआ कहीं पर डील वो फाइनल होगा। गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, नई चीज़ें आपके लिए हो सकती हैं। तो मिथुन राशि को नया साल का पहला महीना जनवरी का महीना आपके लिए बहुत ही अच्छे अवसर लेकर आएगा। कई बड़े परिवर्तन होंगे। सूर्य शनि का महापरिवर्तन यानी कि शनि तीस साल बाद महापरिवर्तन करेंगे, जिसके कारण शनिदेव की कृपा भी बरसेगी। अब ये आपके चूंकि भाग भाव पे जाएंगे, भाग में वृद्धि कराएंगे, शनिदेव के परिवर्तन से राजयोग और धनयोग का लाभ होगा, भाग्य में वृद्धि होगी, लंबी दूरी की यात्राएं होंगी, धर्म कर्म से रिलेटेड कार्य करेंगे, धार्मिक कार्यक्रम कर सकते हैं और माता पिता का सहयोग प्राप्त होगा और नई जॉब लगेगी, शिक्षा में सुधार होगा, यानी कि बहुत बड़े परिवर्तन भी मिलेंगे जनवरी के महीने में। तो कहने का मतलब है कि जनवरी का महीना मिथुन राशि को आपके लिए बहुत ही गोल्डन पीरियड साबित होगा। गोल्डन यानी कि समय रहेगा। इस महीने में आपको गरीब निर्धन को दान जरूर करें, गर्म ऊनी वस्त्र का दान करें, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, गणेश भगवान की पूजा आराधना करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप कोशिश करें कि आप हरी चीज़ों का दान करें, इससे आपको और भी ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त होगा, लाभ प्राप्त होगा। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों के लिए एक जनवरी से इकतीस जनवरी 2023 का राशिफल। तो दोस्तों ये जो 2023 का महीना रहेगा, जनवरी का महीना बहुत ही खास रहेगा। मिथुन राशि को नए साल में नई उपलब्धियां, नए गोल्डन पीरियड साबित होंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करिए Acharya jagendra Mishra जीरो सेवन। जय शनिदेव।